हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने चैनल के ऊपर एक बार फिर से। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा। कुछ बातें आपसे करनी है तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, NEET 2020 के एग्ज़ाम्स को लेकर के काफ़ी बड़ी दुविधा में है सभी स्टूडेंट्स की कब होगा एग्ज़ाम, कैसे करें तैयारी। एनटीए बताए एक्सपेक्टेड डेट, NEET 2020 तैयारी करने में बाधा आ रही है और NEET JEE mains परीक्षा अगस्त से पहले संभव नहीं दिख रही है। तो दोस्तों, इन सभी बातों की चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं परीक्षा कब होगी। पहली बात मैं आपको बताता हूं, अगस्त से पहले चांसेस बहुत कम है और आपकी परीक्षा अगस्त में ही करवाई जाएगी, जहां तक मेरा ओपिनियन है। और आपको भी पता है, इसका रीज़न भी मैं आपको इस वीडियो में दे दूंगा। अब बात ये आती है दोस्तों, NEET 2020 तैयारी करने में स्टूडेंट्स को बाधा आ रही है क्योंकि उनको एक्सपेक्टेड डेट ही नहीं पता है कि एग्ज़ाम मई में होगा, जून में होगा, जुलाई में होगा या अगस्त में, या फिर होगा ही नहीं। तो इस बात को लेकर के बच्चे जो है अच्छे से तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए एनटीए से हमारी रिक्वेस्ट है कि वो एक्सपेक्टेड आइडिया हमको दे दे कि आपका एग्ज़ाम जून या जुलाई से पहले नहीं होने वाला है, या जो भी है वो आइडिया देना चाहता है भाई इससे पहले तो कोई चांसेस है ही नहीं, एक्सपेक्टेड वो डेट बताए। और फिर बताए कि इसके बाद कोरोना के केसेज हैं उनको देख करके ही आपकी परीक्षा का ऐलान किया जाएगा, इससे पहले कोई चांस है नहीं, इतना बता दे। कुछ इस तरह के आइडिया हमको दे तो हम जो है थोड़ी तैयारी में अपना जो है पंचुअलिटी बना पाएँ। लेकिन दोस्तों एनटीए ने अभी तक ऐसी कोई डेट नहीं बताई है। उनके जो है अनऑफिशियल जो है हमारे स्टेटमेंट आ रहे हैं, जैसे कि रमेश पोखरियाल ने कहा है कि आपकी परीक्षा जून में करवाई जा सकती है, लेकिन जून में तो कोई हालात ही नहीं दिख रहे हैं। अभी देख सकते हैं आप 27,000 के करीब यहाँ पर जो है कोरोना केसेज आज की डेट में हो गए हैं और दिन प्रतिदिन 1000 से 1500 हर रोज़ केसेज बढ़ रहे हैं। इसको देखकर तो लगता है कि आपकी परीक्षा जुलाई या अगस्त में ही करवाई जा सकती है अगर ये कंट्रोल में आ जाता है उसके बाद, वरना तो कंट्रोल नहीं आता है तो ये परीक्षा जो है कैंसिल भी की जा सकती है। लेकिन दोस्तों आपको जो है मैं आपको एक्सपेक्टेड डेट बताऊं तो अगस्त से पहले आपका एग्ज़ाम होने के चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि अभी आप देखें तो 27,000 केसेज यहाँ पर हमारे इंडिया में हो चुके हैं और ये आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है और ये संकेत भी मिल चुके हैं कि 3 मई के बाद भी आपका लॉकडाउन बढ़ने वाला है। कुछ स्टेट्स में या फिर कुछ जगह पर जहाँ पर ग्रीन जोन है वहाँ पर ही आपका जो है लॉकडाउन कुछ कुछ खुल सकता है, वरना तो आपका जो लॉकडाउन है वो कम्प्लीटली आगे बढ़ने वाला है। और जो उत्तर प्रदेश में जो है वो तो बढ़ा ही दिया गया है, वहाँ पर तो जून तक मतलब कि वहाँ पर लॉकडाउन रहेगा ही रहेगा। तो दोस्तों इस हालात में आपको ये लग रहा है कि आपकी परीक्षा जून में होने के चांसेस जो है वो ज़ीरो परसेंट हो गए हैं, यहाँ पर आपकी परीक्षा नहीं होगी। जुलाई में कुछ कुछ पॉसिबल लग रहा है, वो भी अंतिम वीक के के मध्य ही आपका एग्ज़ाम होने के चांसेस दिख रहे हैं, लेकिन वो भी आपके चांसेस फिफ्टीन परसेंट ही दिख रहे हैं। लेकिन अगस्त की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पर जो आपके नाइन्टी फाइव परसेंट चांसेस हमको लग रहे हैं कि आपका एग्ज़ाम अगस्त में ही होगा या फिर अगस्त के बाद होगा, क्योंकि अगस्त से पहले होने के आपके कोई भी चांसेस नहीं है कि अगस्त से पहले आपका एग्ज़ाम लिया जाए। तो दोस्तों कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि सर हमको एक आइडिया दे दो जिससे कि हम अपनी तैयारी को कर पाएँ। तो आप जो है अपनी तैयारी करें last week of July, last week of July को लेकर के आप तैयारी करें दोस्तों। देखिएगा वैसे तो क्या पता भगवान चाहे तो आपका एग्ज़ाम क्या पता जून में भी ले लिया जाए। जहाँ तक अपना ओपिनियन है, आपको स्टेबिलिटी एक प्रोवाइड करवानी है अपनी तैयारी में, तो आप जो है जुलाई के अंतिम वीक तक के लिए अपना टारगेट लेके चलें। जुलाई के अंतिम वीक तक अपना अच्छे से रिवीजन कर लें, तैयारी कर लें, पूरी तरीके से तैयार हो जाएँ एग्ज़ाम के लिए। तो जुलाई के अंतिम वीक या फिर अगस्त के मिड तक आपका एग्ज़ाम लिए जाने के चांसेस दिख रहे हैं और वो पता लगेगा कि होगा या नहीं होगा आपका एग्ज़ाम कोरोना की अपडेट को लेकर के। वैसे तो काफ़ी कंट्रोल में आ चुका है, लेकिन देखने को आया है कि अभी जो ग्रीन जोन थे वहाँ पर भी कुछ कुछ जो है कोरोना केसेज आने लग गए हैं। जैसे कि अभी हरियाणा के अंदर भी जो है केसेज काफ़ी बढ़े हैं और अन्य ज़िलों में भी काफ़ी केसेज बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। इस के देख करके लगता है कि आपका एग्ज़ाम जो है अगस्त से पहले नहीं होगा। और एनटीए से हमारी एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि वो जो है एक्सपेक्टेड आइडिया दे दें, जिससे कि सभी स्टूडेंट्स जो हैं अपने दिल को तसल्ली दे करके तैयारी कर पाएँ। एनटीए को कम से कम ये बता देना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम जुलाई से पहले या फिर पंद्रह जुलाई से पहले या फिर जुलाई में होगा ही नहीं, या फिर कुछ आइडिया ऐसे दे दे कि इससे पहले एग्ज़ाम होने के चांसेस बिल्कुल ज़ीरो हैं, तो आप जो है अपनी तैयारी इसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह के आइडिया एनटीए दे तो थोड़ा अच्छा लगेगा। बाकी जो है आपको इतना तो मैं बता देता हूँ कि आपका एग्ज़ाम जब भी होगा उसके 30 दिनों पहले जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका होगा, क्योंकि अभी तक तो एडमिट कार्ड भी आपके इशू होने हैं। हाँ, प्रोसेस थोड़ी ज़्यादा फास्ट रहेगी वो बात मैं मानता हूँ, लेकिन जब एडमिट कार्ड आपके जारी होने होंगे उससे जो है कम से कम वन वीक पहले जो है आपको आइडिया मिल जाएगा, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी कि आपके एडमिट कार्ड आएंगे। और एडमिट कार्ड जब आएंगे तो कम से कम पंद्रह दिनों का समय तो लगेगा ही लग, लगेगा। तो आप जो है एक महीने पहले आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी इसका कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपके जो है सभी डाउट दूर हो गए होंगे। आपको तैयारी किस वे में करनी है, किसके अकॉर्डिंग करनी है, वो आपको पता लग गया होगा, जो आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे। और ऑफिशियल डेट जब आएगी तभी बताएंगे, उससे पहले तो जो है वीडियो बना करके हम इसलिए आपको दे रहे हैं जिससे कि आपका मनोबल न टूटे, कॉन्फिडेंस बना रहे। हमारा ये मतलब नहीं है कि वीडियो बनाकर आपको बुद्धू बनाया जाए। हमने जो है यहाँ पर साफ-साफ आपको बताया है कि अभी तक कोई ऑफिशियल जो है अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। हम जो है अपने ओपिनियन के अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं और आपका जो है कॉन्फिडेंस बनाए रखने की पूरे पूरे हमारी कोशिश रहती है। तो कॉन्फिडेंस मत खोएं, अपनी तैयारी करते रहें, घर पर रहें, सेफ रहें और अपनी तैयारी पर जोर रखें हमेशा ही। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you.